असलाव अलेकुम, I hope everybody is going very good, very fine, this is the paper of Endocrinology, Animal Sciences, Gajah University की Lab है, very important lab, मैं इसका paper ढून रही थी, कि मुझे इसके तोड़े जादा papers मिल जाए, so I can add more, but मुझे अभी इसकी brief सा एक paper मिला है, but it's an important lab, and बहुत से लोग इसमें जाने में interested होते हैं, and they are asking for the animal sciences, actually pattern, but ये important lab होती है, और लोग इसमें interested हैं, तो मैंने ये बहुत समझा कि आपको यहां तक तो share कर लो, hopefully if I get more information, more paper, papers I had, will share it with you, as well, okay, जी, ओपर देख लिए 35 marks है, और 1 hour का बड़ी paper, जो है, and ये brief answer से लिखनें, बड़ी paper क्योंके, complete नहीं है, but जितना भी है, मैंने आपके साथ share करना था, so I'm sharing it with list categories of physiological functions that are regulated by hormones, okay, जी, नीचे देख लेजाए, ये मैं थोड़ा, आइस्ते से कर देती हैं, ताकि आप ठीक से देख सको, आप साब, note कर लेजाए, जो लोग तियारी करें, उनको, और मैं शुरू से बता रही हूं के, MFIL की तियारी, MSE की endocrinology, या BS के endocrinology के course करें, जो basically तम या तुमाम basically courses ऊपर outline में कहा देती हैं, तो यह मैं आपके साथ शेयर करना चाहरे है, इस वेरी इंपॉर्टन लाब, और बहुत से लोग इसमें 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 इसमें, जो लोग इसमें आना चाहते हैं, यह अन लोगों के लिए, ठीक जी, और अच्छी से त्यारी कीजिए, इसका इंटर्वियो होता है, यूजिली एंफिलियन्स का भी और पीच्टी का भी, ठीक है, जो मैं अपनी शुरू से कहा रही हूँ, तमाम वीडियो में, अगर आप नहीं देखी तो आप वो देख सकते हैं, आपको मुज़ीद इंफिमे है, ट्यू टेक्यू मैं मॊच, अनलाख, घाव खेरियां मौच, प्रूल के देखुआ हैं, यूजियो करें, देख़ड़ने।